एंड यहाँ पे बहुत बहुत सारे स्टूडेंट्स गिव अप कर देते हैं। मेरे को अभी भी याद है, मैं स्टार्टिंग में आया था यूनिवर्सिटी में, I had a friend, hardly यार उसने तीन हफ्ते की क्लासेस की होंगी, उसको uk सूट ही नहीं हुआ, वो वापस चल गया अपने home country. They just give up, they went back. I feel कि वो लोग प्रिपेयर्ड नहीं थे, उनको नहीं पता था कि ये सारी चीज़ें भी फेस करनी पड़ेंगी, जो कि मैं आपको ऑलरेडी इस वीडियो में बता रहा हूँ। Welcome back to the channel guys, मेरा नाम मनप्रीत सिंह है। सबसे पहले कलेक्टिवली मैं आप सभी को कॉन्ग्रेचुलेट करना चाहता हूँ जिन लोगों का uk का स्टूडेंट वीज़ा अप्रूव हो चुका है। कितनी सही जर्नी रही है, आप सभी लोग तीन चार महीने से लगे पड़े हो, एसओपी प्रिपेयर कर रहे हो। मुझे इंस्टाग्राम पे कितने मैसेजेस आते थे आप सभी के, मैं भी ट्रैक रखता था, अभी एसओपी बनानी है, इसके बाद मैं फंड्स मेंटेन कर रहा हूँ, मनप्रीत भाई मेरा ऑफर लेटर आ गया, कैश लेटर आ गया, एंड नाउ फाइनली कितने लोगों ने मुझे इंस्टाग्राम में मैसेज किया है कि मनप्रीत भाई हमारा यहाँ पे uk का स्टूडेंट वीज़ा अप्रूव हो चुका है एंड हम अगले ही हफ्ते यहाँ पे uk लैंड करने वाले हैं। आपकी ये जो सक्सेस है ना, I don't know कि मुझे पर्सनली क्या ऐसा मिल रहा है, but I am very much happy. Half of the percentage of the students तो अगले हफ्ते या mid of the September maximum यहाँ पे uk आने वाले हो। तो चलो आप सभी के लिए अभी आज एक स्पेशल वीडियो आपको बताऊंगा कि क्या एक्सपेक्ट करोगे आप uk में, कैसा आपको फील होगा। मैं बहुत छोटी बहुत बेसिक चीज़ों के बारे में आपको बताने वाला हूँ, इनफैक्ट नेगेटिव चीज़ें बताऊंगा। काफ़ी लोग बोलेंगे यहाँ पे कि यार अभी तो ये नेगेटिव वीडियो डालेगा, बट जिसको यहाँ पे सीखना है वो पॉजिटिव चीज़ इस वीडियो से निकाल कर लेकर जाएगा। सो, अगर मैं जो ये वीडियो में चीज़ें शेयर करने वाला हूँ ना, even if you are not hundred percent prepared after watching this video, if you are ten percent prepared, आपको पता है क्या फेस करने वाले हो, that's more better than being unprepared. तो चलो गाइज वीडियो शुरू करते हैं। बिफोर दैट इस चैनल व्हाट्सअप uk को आप सब्सक्राइब कर देना, because What's Up UK is all about what's happening in the UK that may be a student's concern. If you have any doubt, there are some questions जो कि आप पब्लिक में पूछ नहीं सकते एंड मैं भी आंसर कर नहीं सकता, तो हम इंस्टाग्राम पे बात कर सकते हैं, we can have a good chat about it there. तो मैं ना आपको ऐसी पांच चीज़ें बताने वाला हूँ, five four three two one ऐसी रैंकिंग में जाऊँगा। वीडियो को एंड तक देखना, क्योंकि जो लास्ट नंबर वन रैंकिंग है ना, that is the most important thing and you should be aware of that. चलो हम बात करते हैं about the point number five, that is jet lag. काफ़ी छोटी चीज़ है, इंपॉर्टेंट भी नहीं है, बट जो लोगों को यहाँ पे नींद में थोड़ी प्रॉब्लम आ रही है ना इस वक्त, उनको थोड़ा फेस करना पड़ सकता है। जैसे हम सभी को पता है कि एशिया में एंड uk का जो टाइम जोन है ये डिफरेंट है। अभी इस वक्त यहाँ पे चार बज रहे हैं शाम के, तो इसका मतलब एशिया इंडिया में यहाँ पे स्पेसिफिकली साढ़े आठ बज रहे होंगे रात के। तो यहाँ पे साढ़े चार घंटे का डिफरेंस है। तो आप जब यहाँ पे आओगे, आपका जो स्लीप टाइम है, आपको जो भूख लगेगी, ये सारे जो हिसाब किताब है ना आपके, वो थोड़े से यहाँ पे ऊपर नीचे होने वाले हैं। मुझे पर्सनली ऐसा कुछ नहीं हुआ था। काफ़ी लोगों को यहाँ पे सुनने में आता है कि you know temporary sleeping disorders भी हो सकते हैं, आपकी जल्दी नींद खुल जाएगी या तो आप लेट हो जाओगे उठने में, तो ये सारी प्रॉब्लम्स हैं। टेम्प्रेरी होता है, एक महीने के अंदर अंदर जिनको होता भी है तो वो यहाँ पे सही उनका क्लॉक हो जाता है विद द uk टाइमिंग, तो not that a big problem. हम चलते हैं to the point number four, आस्ते आस्ते चीज़ें और डिफ़िकल्ट होंगी। अभी हम बात करने वाले हैं अबाउट द कल्चर शॉक. अब कल्चर शॉक के ना यहाँ पे पांच फेजेस होते हैं। कोई भी स्टूडेंट uk आ रहा है, कोई भी इंसान आ रहा है, मैं तो बोलता हूँ वो हर एक इंसान ये जो शॉक वाला फेज़ है ना, ये जो पांच फेजेस मैं आपको बताने वाला हूँ, वो पक्का यहाँ पे वो उसके द्वारा उसको जाना ही पड़ेगा। वो एक वेव ही होती है, ठीक है। हर एक स्टूडेंट जाता है, मैं भी गया था, आप भी जाओगे। मैं इस वक्त हूँ चौथे फेज़ पे, आप वन टू थ्री फोर फाइव जो पाँचवें फेज़ वाले हैं उनको यहाँ पाँच पाँच छः छः साल हो गए रहते हुए। तो सबसे पहले बात करते हैं नंबर वन फेज़। मैं बोलता हूँ इसको हनीमून फेज़, क्योंकि हर चीज़ यहाँ पे फ्रेश होगी आपके लिए। आप यहाँ पे uk के एयरपोर्ट में लैंड किए हो इस वक्त एंड आप बाहर निकलते हो, देखते हो कि इतना साफ मौसम, थिंग्स आर डिफरेंट. आपके होम कंट्री में जैसी चीज़ें थी उससे काफ़ी ज़्यादा डिफरेंट चीज़ें रहेंगी। इतनी सही रोड्स, इतने सही लोग, इतना यहाँ पे बढ़िया इंफ्रास्ट्रक्चर, इतना सही व्यू, बहुत सारी चीज़ें ऐड होके ना जब आप देखोगे आपको बहुत यहाँ पे एक्साइटमेंट हो जाएगी। एंड स्पेसिफिकली जो लोग यहाँ पे london हीथ्रो एयरपोर्ट में लैंड कर रहे हैं ना, हीथ्रो एयरपोर्ट वर्ल्ड का गाइस यहाँ पे बिजिएस्ट एयरपोर्ट है, तो इसका मतलब वहाँ पे तो बहुत रौनक रहने वाली है। मैं पर्सनली यहाँ पे london हीथ्रो एयरपोर्ट पे ही लैंड किया था। तो ये सारी चीज़ें आपने देख ली। फिर आते हो आप क्राइसिस फेज़। आप जो एयरपोर्ट से अपने अकोमोडेशन, अपने घर तक पहुँचोगे, आप बहुत सारी चीज़ें देख कर पहुँचोगे। मैंने आपको बताया इंसान, रास्ते, इंफ्रास्ट्रक्चर, साफ रोड्स, क्लीन रहती हैं हर चीज़ें यहाँ पे। तो आपने लोगों का लाइफस्टाइल देख लिया कि कैसे रह रहे हैं, उन लोगों का लाइफस्टाइल देखा है जो लोग यहाँ पे ना जाने कितने सालों से रह रहे हैं, वो लोग यहाँ पे पैदा हुए हैं, लोगों की अफोर्डेबिलिटी आप चेक कर लेते हो, हर एक चीज़ देख लेते हो। फिर आप उस हिसाब से रिलेट करोगे चीज़ें कि भाई मैं भी ऐसा हूँ, बट आप कैसे हो, आप तो अभी अभी लैंड किए हो, आपको तो कुछ घंटे हुए हैं। तो यहाँ पे क्या होता है, थोड़ी फ्रस्ट्रेशन आएगी आपके अंदर। आप चीज़ें कंपेयर करने लगोगे लोगों के साथ। जैसे मैंने आपको बताया अफोर्डेबिलिटी चेक होगी, लैंग्वेज बैरियर आएगा, आप कहीं भी बाहर जा रहे हो, किसी के साथ आई कांटेक्ट कर रहे हो, किसी को ग्रीट कर रहे हो, बॉडी लैंग्वेज आपकी, ऐसा हो सकता है कि आपको वो इनअप्रोप्रिएट लगे, रूड लगे, या तो सामने वाले इंसान, आप सही हो तो सामने वाले इंसान की आपको बॉडी लैंग्वेज सही ना लगे। तो यहाँ पे क्या होता है, फ्रस्ट्रेशन डेवलप होती है। इसके बाद आता है गाइस थर्ड फेज। इस फेज़ में इंसान अडॉप्ट करता है चीज़ों को। आपको भी पता चल चुका है कि भाई मेरे को तो यहाँ पे अपनी डिग्री कंप्लीट करनी है, मेरे को एक से दो साल रहना है। तो आप अडॉप्ट करोगे कि चलो अच्छा यहाँ पे ऐसा ऐसा सिस्टम है, ठीक है, बढ़िया है, ओके, ऐसे लोगों को ग्रीट करना है, बात ऐसे करनी है, यहाँ पे जो पूरा लाइफस्टाइल है, okay this is the thing. तो यहाँ पे आप चीज़ों को अडॉप्ट करोगे, राइट। आप आस्ते आस्ते चीज़ों को सीख जाते हो, सेटल होते हो इस कंट्री में। एंड डोंट वरी, प्रॉब्लम आती है, this is the most difficult phase, but हर एक यहाँ पे इंसान, हर एक स्टूडेंट ये फेज़ के थ्रू निकल जाता है जैसे भी करके। तो उसके बाद आता है द फोर्थ फेज़। चौथे फेज़ में क्या होता है गाइस, आपको लगेगा रिवर्स कल्चरल शॉक। अब आप यहाँ पे uk के तौर तरीकों के हिसाब से सेटल हो चुके हो, आप अपने पेरेंट्स के साथ बात करोगे back in your home country, अपने फ्रेंड्स के साथ बात करोगे, आप उनका लाइफस्टाइल देखोगे, you will miss something, you will miss the food. आप अपने होम कंट्री के कल्चर्स, अपने अपने होम कंट्री के बिलीव्स, ये सारी चीज़ें मिस करोगे। आपको मन करेगा कि मैं जाऊँ यार, बट ये ये चलते रहता है। मैंने आपको बताया मैं चौथे फेज़ में हूँ एंड इसका ना कोई तोड़ नहीं है। आप कहीं भी चल जाओ, आप अपना बचपन जहाँ निकाल के आए हो उसका उसका मुकाबला वो वो गैप गैप ही रह जाएगा, वो कोई फिल नहीं हो सकता। अभी आता है फिफ्थ फेज़। जो लोग यहाँ पे काफ़ी साल जी लेते हैं ना, बबल में जीने लग जाते हैं। मैंने सुना है काफ़ी लोगों को वो अपने होम कंट्री को ही हेट करने लगते हैं। एंड यहाँ पे काफ़ी मेरे फ्रेंड्स ही है यार जो पाँच से पाँच से छः साल हो गया उनको यहाँ पे रहते रहते, दे आर लाइक कि यार मैं इंडिया जाऊँगा, मैं पाकिस्तान जाऊँगा ना, गर्मी में नहीं मैं जा सकता। भाई तू उधर ही पैदा हुआ है। मैं सिर्फ आपको एक पर्सपेक्टिव दे रहा हूँ, आई एम नॉट सेइंग कि आप ऐसे हो जाओगे, ऐसे लोग हो जाते हैं। Some of them start hating their home country. नहीं नहीं यार uk बहुत सही है, तो ये एक वैसा बबल में जीने लगते हैं। हम बात करने वाले हैं about the point number three, that is high conversion rates. हम सभी को पता है कि हम एशिया से आ रहे हैं, uk की जो करेंसी है थोड़ी स्ट्रॉन्ग है तो कुछ बनता नहीं है। अगर मैं इंडिया से एक लाख रुपए लेके आ रहा हूँ तो यहाँ पे uk में हज़ार पाउंड बनता है एंड यार 500 पाउंड तो रेंट ही होता है। यहाँ पे क्या होता है, दिक्कत आती है, आप कोई भी चीज़ खरीदने जा रहे हो, एक बस जर्नी भी आप स्टार्टिंग में आओगे ना तो you will just start comparing it with your home country. And इस सेक्शन में मैं बात कर रहा हूँ तो आपको ये भी बोलना चाहता हूँ मैं, uk में आपको यहाँ पे ज़्यादातर कैश देखने को नहीं मिलेगा। एंड जो लोग यहाँ पे स्टार्टिंग में, since you don't have a bank account, तो आपको यहाँ पे स्टार्टिंग में कैश से ही डील करनी पड़ेगी, कुछ भी आप खरीद रहे हो तो वहाँ पे है ना बहुत डिफिकल्ट होती है यार काउंटिंग करनी, इतने कॉइन्स हैं, नोट्स तो दैट इज़ फाइन, कॉइन्स का हिसाब किताब, आप आओ uk आपको याद आएगी मेरी बात, कॉइन्स का हिसाब किताब रखना बहुत डिफिकल्ट है एंड बहुत गंदे होते हैं यार यहाँ के कॉइन्स। अभी हम बात करेंगे about the point number two. यहाँ पे जैसे अगर मेरा यहाँ पे हिसाब ले लो तो london में ना मेरा यहाँ पे कोई फ्रेंड नहीं था, तो आप यहाँ पे बहुत लोनली हो जाओगे स्टार्टिंग में, लाइफ बहुत बोरिंग हो जाएगी, बहुत ओवर थिंकिंग करोगे since you don't have a job, आपकी लाइफ स्लो हो जाएगी, प्रोग्रेस नहीं होगी। एंड ये जो छोटे छोटे काम है, कुकिंग, ईटिंग एंड ग्रोसरी करनी, ये चीज़ें किक करती हैं, होम सिकनेस किक करती है। आपने अपने होम कंट्री में जो कंफर्ट देख लिया है ना, उसकी आपको बहुत याद आएगी, आप मिस करोगे। एंड यहाँ पे बहुत बहुत सारे स्टूडेंट्स गिव अप कर देते हैं। मेरे को अभी भी याद है, मैं स्टार्टिंग में आया था यूनिवर्सिटी में, आई हैड अ फ्रेंड यार, वो आई हार्डली यार उसने तीन हफ्ते की क्लासेस की होंगी, उसको uk सूट ही नहीं हुआ, वो वापस चल गया अपने होम कंट्री। आप ये हिसाब लगाओ कितने, आपको पता ही होगा, आप सभी लोग वीडियो देख रहे हो, कितने यहाँ पे एफर्ट्स लगते हैं, कितने फंड्स की ज़रूरत पड़ती है uk आने के लिए, बट उनको सूट नहीं हुआ, they just give up, they went back. I feel कि वो लोग प्रिपेयर्ड नहीं थे, उनको नहीं पता था कि ये सारी चीज़ें भी फेस करनी पड़ेंगी, जो कि मैं आपको ऑलरेडी इस वीडियो में बता रहा हूँ, ये सबको करनी पड़ती है। अभी हम बात करने वाले हैं the most important point, point number one, that is stress. इसके आगे कुछ भी बोलने से पहले गाइज आपको ये मैनेज करना है, स्ट्रेस मैनेज करना है, ये आपको मैं बता देता हूँ, करना ही पड़ेगा। हर इंसान अपने तौर तरीके के हिसाब से कर लेता है। यहाँ पे ना एक स्टूडेंट को बहुत प्रैक्टिकल होना पड़ता है, दो उसकी लाइफ में इतनी प्रॉब्लम्स होती हैं, जैसे डे टू डे लिविंग, यहाँ पे आपको जैसे आते साथ यहाँ पे अपने यूनिवर्सिटी में जाके वहाँ पे रजिस्टर करना पड़ेगा, इंडक्शन प्रोग्राम अटेंड करना पड़ेगा, अपने you know document paper work just to get a job, N I number वगैरह के लिए अप्लाई करना पड़ेगा, ओपनिंग अ बैंक अकाउंट, आपकी अकोमोडेशन में सेटलमेंट, आप किसी के साथ रूम शेयर कर रहे हो तो आपका वो रूममेट कैसा है उसके साथ सेटलमेंट, शॉपिंग करनी है, ग्रोसरीज करनी है, कुकिंग करनी है, आपको कहीं भी बाहर जाना है जॉब ढूंढने या यूनिवर्सिटी जाना है तो आपको पब्लिक ट्रांसपोर्ट नेविगेट करनी पड़ती है, यहाँ पे क्या तौर तरीके हैं, बस रूट्स कैसे हैं, ट्यूब स्टेशन, सारी चीज़ें सीखनी पड़ेंगी। इसके बाद अकेडमिक प्रेशर, हम यहाँ पे हमारे होम कंट्री से आते हैं, uk के तौर तरीके पढ़ाने के थोड़े डिफरेंट होते हैं एंड आपको असाइनमेंट्स मिल जाएंगी फटाफट, प्रेशर आएगा, डेडलाइंस दी जाएंगी। तो ये ना बहुत छोटी चीज़ है, बड़ी चीज़ें नहीं है, ये बहुत छोटी चीज़ है, आप कर लोगे सारे। बट जो मैंने आपको पीछे चार पॉइंट बता दिए हैं ना ऑलरेडी, वो स्ट्रेस इतना ज़्यादा होता है, उसके साथ साथ ये छोटी छोटी चीज़ें और हैवी कर देता है स्ट्रेस को। वो बोलते हैं ना कि समय है तो निकल ही जाएगा, जैसा भी हो, अच्छा हो ख़राब हो, निकल ही जाता है गाइज, हर एक स्टूडेंट का निकल जाता है। Don't give up on this and I feel this is end of the video and I feel कि मैंने यहाँ पे थोड़ा पर्सपेक्टिव दिया, you know you at least five percent prepared कि पता है आपको कि आपके साथ क्या होने वाला है। एंड ये वीडियो ना याद रखना मेरी बातें, जो मैंने पॉइंट्स बोले हैं ना, ये पूरी एक वेव है, इस वीडियो को बार बार देखो, ये पूरी वेव है, ये आएगी ही आएगी आपके साथ। And at the end of the day ये भी बोल देता हूँ कि you will be proud of yourself even if you are going back to your home country. At some point maybe worst case scenario you might give up, but you will be proud of the whole thing जो आपने ये वेव को क्रॉस किया है। चलो गाइस मैं निकलता हूँ इस वीडियो से। अगर आपको कोई भी डाउट है follow me on Instagram, we can have a chat and don't forget to check other videos on my channel. Bye bye guys.